Hello friends, welcome back to my channel. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। आज हम देखेंगे कि simile और metaphor में क्या डिफरेंस होता है। Simile और metaphor में डिफरेंस देखने के लिए सबसे पहले हम देखते हैं simile की definition. In a simile, there is a comparison between two objects of different kinds that are similar at least in one point. It is introduced by words as, like and so. यानी कि simile एक ऐसी figureofspeech होती है जिसमें दो चीज़ों के बीच में तुलना की जाती है। वो जो दो चीज़ें होती हैं वो डिफरेंट काइंड्स की होती हैं, यानी अलग-अलग प्रकार की होती हैं। और तुलना करने के लिए कंपैरिजन के वर्ड्स जैसे कि लाइक, सो और एज का प्रयोग किया जाता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। He fought like a lion, वह शेर की तरह लड़ा। देखिए उसकी तुलना किसके साथ की जा रही है? शेर के साथ की जा रही है ना। और तुलना के लिए कौन सा वर्ड यूज हुआ है? लाइक। तो यहाँ पर कौन सी figureofspeech हो जाएगी? Simile. नेक्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं। Life is like a dream, यानी जीवन स्वप्न के समान है। तो यहाँ पर जो लाइफ है उसकी तुलना किससे की जा रही है? लाइफ की तुलना की जा रही है सपने से। और कंपैरिजन के लिए वर्ड जो यूज हो रहा है वो है लाइक। तो यहाँ पर कौन सी figureofspeech हो जाएगी? Simile. आगे हम देखते हैं metaphor की definition. Metaphor is a figureofspeech in which two objects are compared but words of comparison like, so, as are not used. यानी metaphor एक ऐसी figureofspeech है जिसमें दो अलग-अलग चीज़ों की तुलना की जाती है, लेकिन तुलना करने वाले शब्द जैसे लाइक, एज और सो का प्रयोग नहीं किया जाता है। इसके एग्जाम्पल देखते हैं। Laughter is a best medicine, यानी जो लाफ्टर है, जो हंसी है, वो सबसे अच्छी दवा है। तो आप देख सकते हैं जो लाफ्टर है उसकी तुलना किसके साथ की जा रही है? मेडिसिन के साथ की जा रही है, लेकिन जो कंपैरिजन के वर्ड हैं वो यूज़ नहीं हुए हैं, इसलिए यहाँ पर जो figureofspeech होगी वो metaphor होगी। नेक्स्ट एग्जाम्पल है लाइफ इज़ अ ड्रीम, जीवन स्वप्न है। यानी यहाँ जीवन को स्वप्न की तरह नहीं कहा गया, बल्कि जीवन को सपना ही मान लिया गया है। और तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कौन सी figureofspeech हो जाएगी, यहाँ पर जो figureofspeech है वो है metaphor. तो आपने सीखा अगर कंपैरिजन के वर्ड लाइक, सो, एज का प्रयोग होगा तो वहाँ पर होगी simile, लेकिन अगर कंपैरिजन के वर्ड लाइक, सो और एज का प्रयोग नहीं होगा तो वहाँ पर जो हमारी figureofspeech होगी वो होगी metaphor. Thanks for watching, like, share and subscribe.